नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaj Ki Khabar. मैं हूं आपके साथ रागिनी सिंह। रुक करेंगे खबरों की ओर, लेकिन उससे पहले हेडलाइंस पर एक नजर। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट में पीएम मोदी का संदेश, कहा निवेश के लिए भारत में अनुकूल माहौल। दिल्ली दंगा केस में पूर्व पार्षद ताहिर हुसैन के खिलाफ आरोप तय, दंगों की फंडिंग का लगा आरोप। जम्मू कश्मीर में कुपवाड़ा में एलओसी के पास गश्ती के दौरान हुआ हादसा, गहरी खाई में फिसलने से तीन जवान हुए शहीद। दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत में प्रचंड ठंड का प्रकोप, कोहरे ने थामी वाहनों की रफ्तार। ग्रेटर नोएडा में ऑटो एक्सपो 2023 का आगाज, पहले दिन तीन कंपनियों के वाहन से उठेगा पर्दा। प्रवासी भारतीय के सफल आयोजन के बाद इंदौर में दो दिवसीय ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की शुरुआत आज 11 बजे इंदौर के ब्रिलियंट कन्वेंशन सेंटर में हुई। इस समिट में करीब पैंसठ देशों के प्रतिनिधि भाग ले रहे हैं। ग्लोबल इन्वेस्टर समिट के शुरुआती कार्यक्रम में मध्य प्रदेश के मंत्री राजवर्धन सिंह दत्तीगांव ने अतिथियों का स्वागत किया। केंद्रीय राज्य मंत्री प्रहलाद पटेल और मध्य प्रदेश के मंत्री राजवर्धन सिंह दत्तीगांव ने दीप प्रज्वलित कर विधिवत शुभारंभ किया। इस कार्यक्रम में प्रधानमंत्री narendra modi समिट में वर्चुअली शामिल हुए और कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि विकसित भारत के निर्माण में मध्य प्रदेश की भूमिका बेहद महत्वपूर्ण है।
आप सभी इन्वेस्टर्स का, उद्यमियों का बहुत बहुत स्वागत है। विकसित भारत के निर्माण में मध्य प्रदेश की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। आस्था, आध्यात्म से लेकर पर्यटन तक, एग्रीकल्चर से लेकर Education और स्किल डेवलपमेंट तक, एमपी अजब भी है, गजब भी है और सजग भी है। साथियों, मध्य प्रदेश में ये समिट ऐसे समय में हो रही है जब भारत की आजादी का अमृत काल शुरू हो चुका।
उत्तर पूर्वी दिल्ली में साल 2020 फरवरी में हुए दंगों को लेकर कोर्ट में आज सुनवाई हुई। कोर्ट ने दिल्ली नगर निगम के पूर्व पार्षद ताहिर हुसैन के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग के मामले में आरोप तय किए हैं। कोर्ट ने ताहिर हुसैन पर आरोप तय किए कि उसने गलत तरीके से मिले धन का इस्तेमाल दंगों के लिए किया। हालांकि ताहिर हुसैन ने अब तक अपना गुनाह कबूल नहीं किया है। कोर्ट ने 10 फरवरी को मामले में अगली सुनवाई करेगी। साल 2020 फरवरी में उत्तर पूर्वी दिल्ली में दंगे हुए थे, जिसमें 50 से ज्यादा लोगों की जान चली गई थी।
जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में आज सुबह बड़ा हादसा हो गया। कुपवाड़ा के एलओसी के पास नियमित गश्त के दौरान गहरी खाई में गिरने से एक जूनियर कमीशन अधिकारी सहित तीन सैनिक शहीद हो गए। भारतीय सेना ने हादसे के बारे में बताया कि ये लोग नियमित गश्त के दौरान हादसे का शिकार हो गए। हादसे के बारे में भारतीय सेना की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक उत्तरी कश्मीर के कुपवाड़ा ज़िले में नियंत्रण रेखा के पास माछिल सेक्टर में एक गहरी खाई में फिसल जाने से एक जेसीओ और दो सैनिकों की मौत हो गई। दिल्ली समेत उत्तर भारत में शीतलहर और घने कोहरे का कहर लगातार जारी है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के मुताबिक पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, मध्य प्रदेश और उत्तराखंड के 24 घंटों में रात और सुबह के दौरान कुछ हिस्सों में घने से ज़्यादा कोहरा जारी रहने की संभावना है। हालाँकि उत्तर पश्चिम भारत के मैदानी इलाकों में 24 घंटे के बाद शीतलहर की स्थिति में कमी आने की संभावना बताई गई है। बिहार के बक्सर में मंगलवार की रात पुलिस ने किसानों के घर में घुसकर उनकी पिटाई की। इस दौरान पुलिस ने महिलाओं को भी नहीं छोड़ा। दरअसल बक्सर ज़िले के बनारपुर गाँव में के पास रहे चौसा थर्मल पावर प्लांट में अधिकृत भूमि के उचित मुआवजे की मांग को लेकर किसान विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। मंगलवार को भी किसानों ने अपनी मांगों को लेकर थर्मल पावर प्लांट के मुख्य गेट पर प्रदर्शन किया। इसके बाद रात को उनके घर पुलिस पहुँच गई और उन पर जमकर लाठियाँ चलाई। बताया जा रहा है कि पुलिस आधी रात को किसानों के घर पहुँची और दरवाज़ा खटका, जिसके बाद जिन किसानों का घर दरवाज़ा खोला, पुलिस ने उनके घर में घुसकर लाठीचार्ज कर दिया। पुलिस की इस अमानवीय करतूत की लोगों ने वीडियो बना ली, जो सोशल मीडिया पर अब वायरल हो रही है। वहीं तेजस्वी यादव से इसको लेकर जब सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि बक्सर की घटना के बारे में उन्हें कोई जानकारी ही नहीं है।
नहीं तो मामला देखना पड़ेगा कि क्या है। एक्चुअली हमारे संज्ञान में ये मामला नहीं है, आप लोग कह रहे हैं तो उसमें दिखवाते हैं कि क्या है मामला। दिखवाना पड़ेगा टेक्निकली क्या है। एक्चुअली मुआवजा का मामला है तो उसको हम लोग दिखवाएंगे।
जोशीमठ में भूधसाव को लेकर केंद्र और राज्य सरकार अलर्ट है। पीएम मोदी लगातार सीएम धामी से जोशीमठ का अपडेट ले रहे हैं। सीएम धामी हालातों का जायजा लेने के लिए जोशीमठ पहुँचे। सीएम धामी ने जोशीमठ में राहत बचाव कार्यों की समीक्षा की और पीड़ित परिवारों से मुलाकात की। आज सीएम धामी ने जोशीमठ में ही रुकने का घोषणा की। इस बीच गृह मंत्री अमित शाह ने सीएम से फ़ोन पर बात की और राहत कार्यों की जानकारी ली। वहीं bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने भी मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और bjp प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट से फ़ोन पर जोशीमठ के हालातों को लेकर बात की। इस दौरान जोशीमठ में चल रहे राहत और बचाव कार्यों की जानकारी भी ली।
मेरे अन्य जगह पर भी कार्यक्रम लगे हुए थे तो इस समय क्योंकि मुझे लगा कि सबसे ज़्यादा जरूरी है कि यहाँ मैं जोशीमठ के।
दिल्ली में मेयर चुनाव को लेकर जारी सस्पेंस के बीच दिल्ली नगर निगम ने मेयर चुनाव के लिए 30 जनवरी की तारीख प्रस्तावित की है। गणतंत्र दिवस के बाद दिल्ली को नई मेयर मिल सकती है। दिल्ली सरकार के मुताबिक एमसीडी ने मेयर चुनाव के मद्देनजर एक प्रस्ताव के साथ शहरी विकास विभाग को एक फाइल भेजी है। इस प्रस्ताव को दिल्ली के डिप्टी सीएम और शहरी विकास मंत्री मनीष सिसोदिया और दिल्ली सीएम कार्यालय को मंजूरी के लिए भेजा जाएगा। ये पूरा प्रस्ताव मेयर, डिप्टी मेयर और स्थायी समिति के सदस्यों के चुनाव की तारीख को अंतिम रूप देने से संबंधित है। एसएस राजामौली, जूनियर एनटीआर और रामचरण के लिए साल 2023 ढेर सारी खुशियां लेकर आया है। पहले उनकी फिल्म आरआरआर को ऑस्कर अवार्ड के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया और अब इसी मूवी के गाने नाटू नाटू को बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग के लिए गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स मिला है। इसका वीडियो भी सामने आया है, जिसमें इसकी घोषणा होने पर स्टार कास्ट और डायरेक्टर खुश होते दिखाई दे रहे हैं। गोल्डन ग्लोब्स में आरआरआर को रिप्रेजेंट इसके डायरेक्टर एसएस राजामौली और स्टार्स जूनियर एनटीआर और रामचरण कर रहे हैं, जिनके साथ उनकी पत्नी उपासना कामिनेनी भी है। दिल्ली के मायापुरी थाने में तैनात एएसआई शंभू दयाल पर 4 जनवरी को किए गए चाकू से हमले का सीसीटीवी सामने आया है। एक बदमाश को पकड़ते वक्त बदमाश ने एएसआई पर चाकू से कई वार किए थे और इलाज के दौरान एएसआई की मौत हो गई थी। बदमाश द्वारा किए गए चाकू से हमले का अब सीसीटीवी सामने आया है। साथ ही उनके पीछे कुछ लोग भी चल रहे हैं। इसके बाद ठीक उसी वक्त बदमाश अनीस अपने पास छुपाए हुए चाकू को निकालता है और अचानक ताबड़तोड़ हमला शंभू दयाल पर कर देता है। इसी बीच शंभू दयाल के हाथ में भी डंडे जैसी कुछ चीज दिखाई दे रही है, जिससे वे लगातार न सिर्फ बचने की कोशिश कर रहे हैं बल्कि बदमाश पर वार भी कर रहे हैं। इस दौरान अदम्य साहस का परिचय देते हुए ये भी देखा जा सकता है कि उन्होंने बदमाश को कुछ देर तक बिल्कुल भी नहीं छोड़ा और वह भी बचने के साथ-साथ उससे भागने से भी रोकने की कोशिश करते दिखे। भारत और श्रीलंका के बीच तीन मैचों की वनडे सीरीज का दूसरा मुकाबला कोलकाता में खेला जाएगा। ये मैच ईडन गार्डन्स में खेला जाएगा। पहले वनडे जीतने के बाद भारतीय टीम जहां इस मुकाबले को जीतकर सीरीज में अजय बढ़त लेना चाहेगी, वहीं श्रीलंका के लिए ये एक करो या मरो का मुकाबला होगा। उसे हर हाल में ये मैच जीतना होगा। सीरीज के पहले वनडे में सीनियर खिलाड़ी विराट कोहली और रोहित शर्मा ने लाजवाब पारियां खेली थीं। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Aaj Ki Khabar.